Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है और पूरा टॉप डाउन analysis हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो कुछ लेवल्स हमने यहाँ पर कल डिस्कस किए हुए थे। तो सिंपल हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया था कि मार्केट अपने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे आ रहा है, लगभग 17,000 का वो लेवल था और वो लेवल हमने किस तरीके से फाइंड किया था। सिंपल अगर आप देखोगे तो हमने क्या किया, यहाँ पर इस वाले ट्रेंड को बॉटम से लेकर टॉप तक फिबोनाची का टूल लगाया है और प्राइस अपने 0.382 पर आ रहा था, प्राइस यहाँ पर सपोर्ट लगा रहा था। तो आप पूछोगे कि 0.382 इतना इंपॉर्टेंट लेवल नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट फिबोनाची का रेशियो नहीं है with respect to 0.5 and 0.618, फिर भी मैं क्यों इतना इसे इंपॉर्टेंस दे रहा हूँ या फिर मार्केट क्यों इतना इसे रिस्पेक्ट कर रहा है। अगर आप देखोगे तो दो दिन यहीं पर मार्केट रुका है, ठीक है। तो अगर मैं आपको सिंपल बताना चाहूँ तो अगर यही लेवल हम आगे एक्सटेंड करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि मार्केट यहाँ पर प्रीवियसली बहुत बार सपोर्ट लिया हुआ है। इसी वजह से ये एक स्ट्रक्चरल सपोर्ट भी है, प्लस यहाँ पर 0.382 का लेवल भी आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पर सपोर्ट का क्लस्टर बन रहा है और इसी वजह से ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अभी अगर आप पूरा मार्केट का स्ट्रक्चर देखोगे तो मार्केट क्या बोल रहा है कि मार्केट गिरा, रिट्रेसमेंट लिया, अच्छे से गिरा और यहां पर से एक रिट्रेसमेंट या फिर एक पुल बैक का एक्सपेक्टेशंस मुझे है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी मार्केट एक अच्छा सा स्ट्रेच हो चुका है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर भी है। अगर मार्केट यहाँ पर एक पुल बैक देगा तो एक प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर मार्केट में देखने को मिल सकती है। Then यहाँ पर से फ्रेश बाइंग या फिर फ्रेश सेलिंग की एक्सपेक्टेशंस हम रख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम ट्रेड किस तरीके से कर सकते हैं, तो आपको क्लियरली यहाँ पर से ट्रेड ही पता चल गया होगा, मार्केट दो लेवल्स के बीच में फंसा है। अगर आप देखोगे तो ये दोनों भी लेवल्स मैंने आपके साथ में डिस्कस किए हुए हैं। सबसे पहला है हमारा 0.382 का और दूसरा है 17,168। अब ये लेवल किस तरीके से फाइंड किया है, सिंपल, यहाँ पर प्राइस ने सपोर्ट लिया था, सपोर्ट लिया था, सपोर्ट लिया था। अभी प्राइस यहाँ पर नीचे ट्रेड कर रहा है, इसी वजह से ये लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। इसके बीच में हमें नहीं ट्रेड करना है। कल के मार्केट analysis में भी बोला था, आज भी बोल रहा हूं, यहाँ पर हमें नहीं ट्रेड करना है क्योंकि ये वोलेटिलिटी जोन है। अगर आप थोड़ा सा जूम आउट करोगे, चार्ट प्रीवियसली देखोगे तो सेम जोन में आपको बहुत ही ज्यादा वोलेटिलिटी दिखेगी। प्राइस सिर्फ ऊपर नीचे ऊपर नीचे, कोई भी डायरेक्शन नहीं है, इसी वजह से सेम प्राइस एक्शन यहां पर भी बन सकता है। सो अवॉइड करो अपने स्टॉप लॉस, थोड़ा सा बचा के रखो, जब मार्केट को ट्रेंड मिलेगा तब हम अच्छे अच्छे ट्रेड्स ले सकते हैं, ठीक है। अभी सिंपल अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आपको ट्रेड पता चल गया होगा। यहाँ पर से अगर मार्केट अपसाइड में ब्रेकआउट देता है तो हम यहाँ पर लॉन्ग जा सकते हैं, ये गैप इजीली यहाँ पर फिल हो सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होने वाला है 17,350। अब ये लेवल हमारा मार्केट प्रोफाइल का लेवल है, प्राइस यहाँ पर जाके रिजेक्ट हो सकता है, इसी वजह से अगर हम यहाँ पर कोई ट्रेड्स ले रहे हो तो वहां पर हमें प्रॉफिट बुकिंग करनी है। अभी सिंपल यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर देता है तो श्योरली हम यहाँ पर शॉर्ट के ट्रेड्स लेने वाले नीचे के इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स क्या होंगे। तो आप सिंपल क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल ले सकते हैं, प्रीवियस स्विंग को बॉटम से लेके टॉप तक कुछ इस तरीके से लगा सकते हैं और ये 1.272, 1.618 हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स का काम करने वाले और यही दो सिंपल ट्रेड्स यहाँ पर निफ्टी में बन रहे। अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर चलते हैं। बैंक निफ्टी में भी टॉप डाउन analysis करेंगे। अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो सिंपल हमने यहाँ पर भी डिस्कस किया था कि मार्केट अगर प्रीवियस डे का लो ब्रेक करता है तो मार्केट को 0.382 का बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। प्राइस यहाँ पर 100% सपोर्ट ले सकता है, ऐसे मैंने कल के वीडियो में बोला था, क्योंकि मार्केट ने प्रीवियसली अगर आप देखोगे यहाँ पर बहुत बार, मतलब लगभग फाइव टाइम्स फाइव डेज यहाँ पर प्राइस ने रेजिस्टेंस लिया था, सेम लेवल पर प्राइस ने दो बार सपोर्ट लिया हुआ था और सेम लेवल पर 0.382 का लेवल आ रहा है। इसी वजह से ये एक इंपॉर्टेंट लेवल था, इसे हमने कल के मार्केट analysis में डिस्कस किया था। और अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आपको दिखेगा कि सेम बाइंग, यहाँ पर बाइंग रैली कहाँ पर से लगी है, एग्जैक्टली हमारे लेवल से ही यहाँ पर बाइंग आई हुई है। ठीक है, अभी यहाँ पर हम क्या एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं, अगर थोड़ा सा वन आवर के टाइम फ्रेम में जाके मार्केट स्ट्रक्चर डिफाइन करें तो प्राइस सिर्फ यहाँ पर गिर चुका है। यहाँ पर भी जिस तरीके से निफ्टी में गिरा था, एक यहाँ पर पुल बैक का एक्सपेक्टेशन हम रख सकते हैं। मार्केट एक इंपॉर्टेंट लेवल पर है। कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको बताऊंगा, अगर वो लेवल्स यहाँ पर से ब्रेकआउट मार्केट कर रहा है तो एक पुल बैक मार्केट में बन सकता है। सिंपल, अभी यहाँ पर से हमें 15 मिनट टाइम फ्रेम में जाना है। एक ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ये वाली ट्रेंड लाइन हमें हमारे चार्ट के ऊपर ड्रॉ कर लेनी है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट बहुत ही अच्छे से इसे फॉलो कर रहा है। एक हॉरिजॉन्टल लेवल आप यहाँ पर मार्क करके रख सकते हो या फिर ये स्विंग हाई आप मार्क करके रख सकते हो। अगर प्राइस इसे ब्रेकआउट कर रहा है तो हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। हायर प्रोबेबिलिटी स्विंग हाई के ऊपर होगी। ये गैप भी यहाँ पर से क्लियर हो सकता है और एक प्राइस अच्छा बुलिश रैली दिखा सकता है या फिर एक प्रॉफिट बुकिंग दिखा सकता है। पर अगर मार्केट यहाँ पर से कल गैप डाउन ओपन होता है या फिर हमारे सपोर्ट को ब्रेक डाउन कर देता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी जरूर ले सकते हैं। बहुत ही सिंपल शॉर्टिंग के ट्रेड्स बनेंगे। मार्केट गिर रहा है, हमें यहाँ पर से शॉर्ट करना ही होगा। पर ये एक पुल बैक की भी अपॉर्चुनिटी है, पर पुल बैक के ट्रेड्स कब लेने मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया है। ठीक है, तो ये पूरी पूरी analysis बन रही है हमारी निफ्टी और बैंक निफ्टी में। अभी यहाँ पर से स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। सबसे पहला स्टॉक है हिंदाल्को। हिंदाल्को अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट फिबोनाची लेवल पे आ चुका है। हमने यहाँ पर बात की हुई थी वीकली में यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट है। देन मार्केट ने क्या किया, एक अच्छा इंपल्स मूव लगाया। देन मार्केट ने यहाँ पर आ, हम कह सकते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन किया। अभी ये ऊपर हुआ है, इसका डाउन साइड में ब्रेकडाउन हुआ है, इसी वजह से डिस्ट्रीब्यूशन किया, मार्केट नीचे आ रहा है। अभी ये स्ट्रक्चर हो सकता है impulse move, retracement, impulse move या फिर इंपल्स मूव डिस्ट्रीब्यूशन और यहाँ पर से रिवर्सल, ये दोनों भी स्ट्रक्चर यहाँ पर हो सकते हैं। तो मैंने सिंपल क्या किया हुआ है कि यहाँ पर बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची का टूल लगाया हुआ है और प्राइस यहाँ पर 0.5 का ब्रेकडाउन कर रही है और यहाँ पर एक डोजी टाइप कैंडल बन रही है। इसे हम बहुत ही अच्छे ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर हम डाउन साइड के ट्रेड्स लेंगे, किस तरीके से करना है, अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि 0.5 को प्राइस बहुत ही अच्छे से रिस्पेक्ट कर रही है। ये हमारा 0.5 का लेवल है। प्राइस ने क्या किया, इसे ब्रेक डाउन किया, एक फ्लैग टाइप पैटर्न बनाया, रिटेस्ट किया, गिरा, एक फ्लैग टाइप पैटर्न बना रहा है। हम ये फ्लैग टाइप पैटर्न ड्रॉ करना है, जैसे यहाँ पर से ब्रेक डाउन कर देता है हम शॉर्ट कर सकते हैं। हमारा टारगेट होना चाहिए 0.618। ठीक है, अभी यहाँ पर से नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है अमर राजा बैटरीज। अमर राजा बैटरीज में भी बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन है। अगर आप देखोगे तो प्राइस क्या कर रही है, प्राइस ने एक अच्छा impulse move, retracement, impulse move, retracement, impulse move और यहाँ पर से ये रिवर्सल टाइप बना। तो सिंपल हम क्या कर सकते हैं, ये प्रीवियस जो इंपल्स मूव था इसका 100% यहाँ पर ब्रेकडाउन हो चुका है। तो हम क्या कर सकते हैं, प्रीवियस इंपल्स मूव को फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगा सकते हैं। तो मैंने क्या किया, बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगा दिया। ये 1.272, 1.618 ये लेवल्स मुझे मिल गए। अगर हम इस वाले 1.272 को आगे एक्सटेंड करेंगे तो प्रीवियसली मार्केट ने यहाँ पर रेजिस्टेंस भी लिया हुआ था, इसी वजह से ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है और प्राइस यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, एक इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है। अभी इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है, इसका मतलब हमें अपसाइड में भी ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है या फिर डाउन साइड में भी देखने को मिल सकता है। किस तरीके से ट्रेड करना है, सिंपल यहाँ पर हमें 15 मिनट टाइम फ्रेम में जाना है और जो ये यहाँ पर इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है इस जोन को हमें सिंपल मार्क करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जोन यहाँ पर हमने मार्क कर लिया। अभी ये जिस भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट देता है उस डायरेक्शन में हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे लेवल्स हमें यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, बहुत ही अच्छे ट्रेड्स यहाँ पर बन सकते हैं। ठीक है, तो इतना सिंपल यहाँ पर स्टॉक्स का analysis बन रहा है और निफ्टी और बैंक निफ्टी का analysis मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया है। तो होप है आपको analysis समझ में आ गया होगा। अगर analysis पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.